खबर कोटपुतली से, जहाँ जननायक जनता पार्टी जजपा प्रत्याशी रामनिवास यादव ने शनिवार को अपार जोश व उत्साह के साथ बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में अपना नामांकन दाखिल किया। यादव का नामांकन दाखिल करवाने के लिए हरियाणा के डिप्टी सीएम व जजपा नेता दुष्यंत सिंह चौटाला कोटपुतली पहुँचे। इस मौके पर डाबला रोड के एक निजी गार्डन में विशाल नामांकन सभा का आयोजन हुआ, जहाँ जजपा कार्यकर्ताओं और क्षेत्रवासियों की भीड़ उमड़ पड़ी। इस दौरान करमवीर फौजी समेत अन्य गायक कलाकारों ने प्रस्तुतियाँ दी। नामांकन सभा को संबोधित करते हुए डिप्टी सीएम चौटाला ने कहा कि भारत के पूर्व उप मुख्यमंत्री जननायक एवं स्वर्गीय ताऊ देवीलाल जी अपने पूरे जीवन में पूंजीवाद के विरुद्ध किसान व कमेरों की लड़ाई लड़ी, साथ ही समाज को आर्थिक विषमताओं से दूर लाने का कार्य भी किया। इसी तरह कोटपुतली में भी सुशासन लाना चाहते हैं तो पूंजीवाद को हटाकर किसान कमेरे जजपा प्रत्याशी रामनिवास यादव को विजय बनाए। चौटाला ने कहा कि कोटपुतली में स्थापित बड़े उद्योग यहां के युवाओं को रोजगार व नौकरियां नहीं देते, जबकि हरियाणा में 75 प्रतिशत नौकरियां स्थानीय लोगों को मिलती हैं। अगर कोटपुतली की जनता जजपा को मौका देती है तो उनकी राज्य में भी हिस्सेदारी होगी, साथ ही यहाँ की सभी समस्याएं दूर की जाएगी। चौटाला ने कोटपुतली में हुई तोड़फोड़ समेत अन्य कई मुद्दों पर भी जमकर तीखे प्रहार किए। साथ ही हरियाणा की वृद्धावस्था पेंशन, एमएसपी पर फसलों की खरीद जैसी योजनाएं गिनवाई। साथ ही कोटपुतली की जनता से वोट की अपील की। वहीं दूसरी ओर जजपा प्रत्याशी रामनिवास यादव ने कहा कि कोटपुतली को भय, भूख व भ्रष्टाचार से निजात दिलाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। इस मौके पर मुख्य मार्गों से नामांकन रैली का भी आयोजन किया गया। नामांकन रैली में डिप्टी सीएम चौटाला व जजपा प्रत्याशी रामनिवास यादव सहित अन्य नेताओं ने जनता का अभिवादन भी किया। वहीं उपखंड कार्यालय पहुंचकर उप निर्वाचन अधिकारी एसडीएम मुकुट सिंह व सहायक निर्वाचन अधिकारी तहसीलदार सौरभ सिंह गुज्जर के समक्ष नामांकन दाखिल किया। इस दौरान कुशल बिदारिया, अशोक बिदारिया, सचिन गौड़, पंकज अशोक शर्मा, ब्रह्मानंद गौड़ आदि कार्यकर्तागण समेत बड़ी संख्या में समर्थक मौजूद रहे।